दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो NDA 2 2021 का जो रिटन एक्जाम नॉवंबर 14 को हुआ था उसका रिजल्ट UPSC ने डिसमबर 15 को आल अवर इंडिया में रिलीज कर दिया है और काफी सारे केंडियेट्स जिन्हें सेलेक्शन नहीं हो पाया है वो काफी चिंती थें कि वो अपना मार्क सीट देखना चाता है तो आपको इस वीडियो के माधियम से मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपना मार्क सीट जो NDA का रिटन एक्जाम हुआ है उसका मार्क सीट आप कैसे चेक कर सकते हैं अगर आपको पता करना है कि आपको मैथेमेटिक्स में कितने माक्स आया है गैट में कितने माक्स आया है ताकि अगर आपका सेलेक्शन नहीं हो पाया है तो आगे आने वाले जो एक्जाम हैं nda1-2022 के लेकर तो आपके सबसे पहले इस चैनल को subscribe करना है और उसके बाद आपको इस चैनल के playlist पे आना है जैसे ही आप इस चैनल के playlist पे आएगे तो आपको कई सारा playlist आपके screen के उपर मिलेगा आपको सबसे पहला जो playlist होगा current affairs for nda2-2021 and cds2-2021 आपको यह वाला प्लेलिस्ट ओपन करना है और यहां पर मैंने करेंट अफेर्स के लिए पूरे करेंट अफेर्स जो की NDA और CDS दोने में आये थे उसे मैं अलड़ी कवर करा चुका था और इससे मैक्सिमम क्वेस्टेंस NDA और CDS के एक्जाम में आये थे जब हम बात करते हैं NDA को लेकर तो लगवग 15 question आते हैं NDA के current affairs में और CDS में लगवग 20 questions आते हैं तो 15 में से लगवग 13 questions और 20 में से लगवग 15 question इसी channel के वीडियो से आयाए लिए हम करते हैं कि आपको इस channel को subscribe कर लेना है इस current affairs को लेकर तो यहाँ पी मैंने पिछली वार NDA 2 और CDS 2 में मैं पूरे current affairs इस playlist में cover कराया था आप इस playlist को चला कर देख सकते हैं और काफी सारे questions जो की NDA और CDS के इंग्जाम में यहाँ से as it is आ गये थे और जब हम बात करते हैं गैट को लेकर तो गैट विच प्लेज प्लेजर रोल इन दे इंडियर इंग्जामनेशन तो अगर आप गैट के preparation करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आपको कई सारे videos available मिल जाएंगे यहाँ पर गैट के videos जैसे की layers of atmosphere rotation, revolution, cyclone and anti-cyclone rock and its types, earthquake, wild lap, sanctuary, railways, roadways मतलब कई सारे जो geography होते हैं, political science होते हैं, history होते हैं इसमें जो important topics हैं मैं उन topics पे ही सिर्फ video बनाया हूँ मैं पूरे pathfinder या फिर पूरे किताब को cover नहीं करवाया हूँ मैं आपको यह guarantee देना चाहता हूँ कि अगर आप इन तमाम videos को देख लें और अगर आप NDA exam में चले जाएं तो आपका get का section बहुत ही सांदार होने वाले हैं और आप geography, history और political science में लगभग सभी questions solve करके ही आएंगे और इसमें जो pathfinder जो की एक book है जो की most of the toppers के दौरा recommend किया जाता है उस pathfinder book से ही मैंने इस सारे topics को मैं cover कराया हूँ इसमें कई सारे topics हैं जैसे की matrices, statistics, complex number, maxima and minima, limits, binomial differentiation, conics, trigonometry, quadratic, sequence and series, relation and functional permutation and combination integration so इन सारे तमाम जितने सारे playlist में मैं इस सारे playlist आपके लिए ही बनाया हूँ और इस playlist में क्या है तो इस playlist में मैं आपको ऐसे ऐसे trick बताया हूँ कि उस trick को आप अगर learn कर लेंगे, अगर आप उस trick को सीख लेंगे तो जस्ट आप उस trick के माद्यम से आप जस्ट दो से तीन सेगेंड में ही आप UPSC, NDA के सारे questions solve कर पाएंगे mathematics के section में जिससे आपका sectional cut off होगा ही और आपका maximum score होगा उसमें भी boost आएगा अगर आप इन सारे तमाम वीडियोज को देख लेते हैं और अगर आपका concept पका एकदम clear है तो आप लगभग mathematics में 150 marks आराम से ला सकते हैं इसलिए मैं आपको recommend करणगा कि आप इन सारे तमाम वीडियोज को जरूर देखें और जब हम बात करते हैं कि जिन जिन का selection हो गया है तो जिन जिन का selection हो गया है उनके लिए मैं ये recommend करना चाहूंगा कि वो SSB का जो एक playlist है उस पे जरूर visit करें मैं SSB के लिए भी एक separate से playlist बना चुका हूँ जैसा कि आपके screen के उपर ही appear हो रहा होगा प्रिपरेशन का playlist आपको simply इस playlist पर क्लिक करना है और जैसा कि आप सभी को पता है कि जो OIR होता है OIR plays a major role in selection into the services selection board OIR जो होता है जो screening के first day होता है और OIR में आपको लगवग rating 1 rating 2 या फिर rating 3 लाना ही होता है अगर आप rating 3 के बाहर है तो आपका selection नहीं होगा इससवी में तो इसलिए अगर आप चाहता है कि आपका rating 1 हो या फिर आपका rating 2 हो या फिर आपका rating 3 हो मैं आपको यह recommend करूँ हो कि आप अभी से target करें कि आप आपका rating एकदम 1 हो इसके लिए आपको क्या करना है जतने सारे videos the videos which are there on this playlist you have to watch every video because the topics which we have taken from the topics are taken from the original SSB which have which have come in the SSB center of Allahabad I say SSB center of Bhopal SSB center of Dehradun, Mysore even from the naval center the questions have come So you have to watch all the videos which we have made for you by analyzing the previous year question of OIR And these questions are very much important अब हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की ओर तो इस वीडियो के माधिम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो Marksit है NDA का जो return exam हुआ था काफी सारे candidate का selection हो गया है और कुछ candidate का नहीं हो पाया है तो उन सारे candidate अपना Marksit check करना चाते हैं तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि आपके सामने में जो result का PDF ओपन कर लिया हूँ आपको simply जो first page का PDF है उसको scroll down करना है और आपको last paragraph में आना है इस last paragraph को मैं एक rectangular box के अंदर डाल दे रहा हूँ और जैसे ही मैं इसे एक rectangular box के अंदर डालूँगा आपको इसको एक बार read कर लेना है मैं आपकी सुभधा के लिए एक बार read कर दे रहा हूँ मतलब यहां पर simple भासा में यह बताया गया है कि अभी अभी UPSC का जो result आया है इंडिये का और इस result आने के बाद candidates को SSB के लिए बुलाए जाएगा और उनमें से लगभग 8 and 10 candidates को SSB के लिए बुलाए जाएगा और इनमें से लगभग 550 candidates को SSB में select कर लिया जाएगा और इस 550 में से लगभग जो top 400 में होंगे इन top 400 candidates का नाम जो NDA का merit list होता है उसमें आएगा उसके बाद उन 400 candidates को ही NDA National Defense Academy में जोइनिंग होगी और इस 400 में से जब हम बात करते हैं seats को लेकर तो इस 400 में से 381 seats है boys के लिए और 19 seat है girls के लिए और जब हम बात करते हैं mark street को लेकर तो जैसे ही final merit list आता है NDA 2021 को लेकर NDA 2021 को लेकर जैसे ही mark street UPSC के official site पे आता है तो आपको इस channel के मादेम से सबसे पहले जानगारी दी जाएगी और उसके बाद इस merit list आने के 15 दिन बाद मतलब merit list जब आएगा इसके बाद 15 दिन के बाद आपका जो mark street है वो mark street UPSC के official site पे upload कर दिया जाएगा आपको अपना roll number और आपका date of birth मालूम होना चाहिए इन दोनों details से अपना जो आपका portal है वहाँ पर आप login कर सकते हैं और अपना mark चेक कर सकते हैं ताकि आपको आगे आने वाले exams में आपका सुविधा तो सके कि आपको कितना marks और increase करना है अगर आप फेल हुए हैं ताकि आपको कितना मेहनत और करना है ताकि आप अगले आने वाले attempt में पास हो जाए तो friends एक बार मैं इस video को summarize कर देता हूं कि जैसे ही इस videos जैसे result आ गया है और result आने के बाद जब SSB interview होगा तो उसके बाद आपका merit list आएगा merit list आने के 15 दिन बाद आपका जो mark sheet है वो UPSC के official site पे आ जाएगा और वो जो mark sheet होगा वो लगवग 30 दिन के लिए for next 30 days it will be available on the UPSC site you can go and download from UPSC official site जैसे ही mark sheet का availability UPSC official site पे हो जाता है आपको इस channel के माधियम से सबसे पहले जानकारी दी जाएगी so friends this was the end of the video I hope all of you enjoyed the video thank you friends for tuning till the end thank you